C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वरप्रस्तुत है श्रिंखला कविता मंजरी इस श्रिंखला में आज सुनते हैं छाया वादी कवी सूरे कांत त्रिपाठी निराला की कविता तोड़ती पत्थर मित्रो, कविता मंजरी कारिक्रम में एक बार फिर आपका स्वागत है कारिक्रम के इस श्रिंखला में हम आपके लिए लाएं हैं हिंदी के चायावादी कवियों की रचनाएं चायावाद आखिर है क्या? चायावाद वास्तव में हृदय की अनुभूती है ये भौतिक संसार में प्रवेश कर अनंत जीवन के तत्व ग्रहन करता है और उसे वास्तविक जीवन से जोड़ कर शिदय में जीवन के प्रती एक गहरी संवेदना और आशा प्रदान करता है इस क्रम में आये सुनते हैं सूर्य कांत त्रिपाठि निराला की अनामिका से संकलित एक कविता तोड़ती पत्थर वह तोड़ती पत्थर देखा मैंने उसे इलहाबाद के पत्थ पर वह तोड़ती पत्थर कोई न छायादार पेड वह जिसके तले बैठी हुई स्वीकार श्यामतन भर बंधा योवन नतनयन प्रिय कर्म रत्मन गुरु हतोड़ा हात करती बार बार प्रहार सामने तरू मालिका अट्टालिका प्राकार चड़ रही थी धूब गर्मियों के दिन दिवा का तम तमाता रूब उठी जुलसाती हुई लू रूई जो जलती हुई भू गर्द चिनंगी छा गई प्राया हुई दुपहर वह तोड़ती पत्थर देखा मैंने उसे इलहाबाद के पत्थ पर वह तोड़ती पत्थर देखते देखा मुझे तो एक बार उस भवन की ओर देखा छिन्नतार देखकर कोई नहीं देखा मुझे उस द्रिश्टि से जो मारखा रोई नहीं सजा सहज सितार सुनी मैंने वह नहीं जो थी सुनी जंकार एकशन के बाद वह कापी सुघर धुलक माथे से गिरे सीकर लीन होते कर्म में फिर जों कहा मैं तोड़ती पत्थर वह तोड़ती पत्थर देखा मैंने उसे इलहाबाद के पत्थ पर वह तोड़ती पत्थर मित्रो इस कविता में निराला ने एक युगो युगो से चले आ रहे शोशित और शोशक वर्ग के बीच के अंतर का वर्णन किया है यथार्त जीवन से जुड़े इस कविता में निराला ने पत्थर तोड़ती मज़तूर्णी का अत्यंत मार्मिक चित्रखी चाहे यहां मेहनतकश जनता के प्रती कवी की सच्ची सहानुभूती व्यक्त हुई है गर्मियों की धूप में घर्ती रूई सी जल रही है और उसके सामने अच्छे घने चायादार व्रिक्ष भी है जो शायद उसके लिए नहीं रास्ते पर बैठी वो पत्थर तोड़ रही है ऐसा लगता है मानुप पत्थर पर पढ़ता उसका हर प्रहार जैसे समाज, सभ्यता और संस्कृती के बहुत लंबे समय से चले आ रहे रूढ़ी, बासी, जरजर परंपराओं पर पढ़ रहा है मित्रो, ये कविता, शोशित और महनतकश वर्ग की दीन दशा का बखान करती है हम अकसर ऐसे द्रिश अपने आसपास देखते भी है तो क्यों ना ऐसे ही किसी श्रम जीवी वर्ग की दीनता की कहानी को नई कविता का रूप दे? तोड़ती पत्थर अभी आप सुन रहे थे ये कविता अभी आप सुन रहे थे ये करता मिल झाप सुन रहे थे जाओना की देखते ये ये दुन रहे नहें दोबेकों के का बखान की अवेड़ती है झाल झाल